तो दोस्तों जितने भी छात्र बिहार बोर्ड से एग्जाम देने वाले हैं 2023 के बोर्ड परीक्षा में, चाहे आप मैट्रिक हो या फिर इंटरमीडिएट के, दोनों छात्रों का यहाँ पे सूचीकरण और रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी कर दिया गया दोस्तों बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे। मैं आप लोग को बताऊंगा यहाँ पे कैसे आप लोग को डाउनलोड करना है और उसके साथ ही परीक्षा फॉर्म का जो तिथि है वो भी जारी कर दिया गया है। 25 सितंबर तक आप भर सकते हैं ऑनलाइन फॉर्म। किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है दोस्तों इस तरीके के ऑनलाइन फॉर्म अपने मोबाइल पे, और किस तरीके से आपको भरने हैं मैं आप लोग को पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियोज़ के माध्यम से, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा, ठीक है। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके से हम लोग जैसी बिहार बोर्ड के द्वारा जारी कोई भी ऑफिशियल न्यूज आती है तो मैं आप लोग को इस चैनल के मदद से बताते रहता हूं, ठीक है। तो वीडियो को शेयर जरूर कर लीजिएगा अपने दोस्तों में। तो चलिए बताता हूं दोस्तों आप लोगों को किस तरीके से इस फॉर्म को डाउनलोड करके भरना है और रजिस्ट्रेशन कार्ड किस तरीके से आप लोगों को डाउनलोड करना है। देखिए इस परीक्षा फॉर्म को भरने के लिए दोस्तों आपका पंजीयन कार्ड, रजिस्ट्रेशन कार्ड के अनुसार ही भरना है। ये basic B S B unique I D ये नया चीज़ इस बार जोड़ा गया है दोस्तों, ठीक है ना। ये भी आप लोगों को रजिस्ट्रेशन कार्ड पे ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों आप लोगों को। इससे पहले आप लोग इसको भी पढ़ लेना काफ़ी अच्छे से, ठीक है। इसमें जो भी न्यूज़ निकल कर आया है वो बिहार बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल है, ठीक है ना। कब कब आप लोग फॉर्म भर सकते हो, रजिस्ट्रेशन शुल्क 25 तक कर सकते हो जमा, असफल स्टूडेंट्स भी दे सकते हैं परीक्षा। तो यहाँ पे देखिए सभी चीज़ों की जानकारी आप लोग को दिया गया है। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ कहाँ से आप लोग को इसको डाउनलोड करना है। दोस्तों गूगल पे आपको आ जाना है, गूगल पे सर्च करना है दोस्तों Stark Study डॉट कॉम। क्या सर्च करना है? Stark study dot com matric inter original registration card. क्या सर्च करना है? Stark study dot com matric inter या फिर inter registra-, original registration card download, ठीक है। तो आप लोग को इस तरीके के होम पेज पे आ जाओगे दोस्तों, इस तरीके के आप लोग को बैनर देखने को मिलेंगे, ठीक है। ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड आप लोग को कैसे डाउनलोड करना है इसके जान, इससे रिलेटेड सभी चीज़ों की जानकारी आप लोग को यहाँ पे दिया गया है, उसको पढ़ लेना है दोस्तों, ठीक है। और ये जो पेपर के माध्यम से जो ऑफिशियल न्यूज़ निकल कर आया है वो भी मैं आप लोग को यहाँ पे अपडेट कर दिया हूँ, तो जाके आप लोग इसको भी पढ़ सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों, कहाँ इसका लिंक इस पेज पे आने के लिए। अब देखिए आप लोग को रजिस्ट्रेशन ओरिजिनल कार्ड डाउनलोड कैसे करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे इंटर वालों के लिए 3 सर्वर दिए गए हैं, मैट्रिक वालों के लिए 3 सर्वर दिए गए हैं, ठीक है। अभी मैट्रिक वालों का एक्टिव किया गया है दोस्तों और इंटर वालों का भी जल्द ही यहाँ पे एक्टिव कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे मैट्रिक वालों पे क्लिक करता हूँ, देखिए सर्वर 1 पे जैसे ही आप क्लिक करोगे दोस्तों डायरेक्ट आप लोग को यहाँ पे रोल नम-, रोल जो ये आता है आपका, देखो name, school code, candidates name, father's name, date of birth, ये चीज़ आप लोगों को भरने देखने को मिलेंगे, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कार्ड 2022 फॉर एग्जाम 2023 के लिए ये सभी चीज़ों की जानकारी आप लोगों को यहाँ पे भर देनी है और सर्च पे क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करोगे दोस्तों तो आपका नाम दिख जाएगा, वहाँ पे आप लोगों को व्यू पीडीएफ पे देखने को मिलेंगे डाउनलोड का। जैसे ही डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो अपना प्रिंट वहाँ पे Registration Card Download कर लोगे। जैसे ही Registration Card Download करोगे दोस्तों तो आपका स्टार्टिंग में ही बेसिक यूनिक आईडी जो दिया गया था वो यूनिक आईडी देखने को मिलेंगे, जो आप लोग को रजिस्टर यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म में आप लोग को भरना है, ठीक है। तो school code, candidates name, father's name और ये जो D D M M Y है आपका डेट ऑफ बर्थ, बस इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है। पहले जैसे आपको पंद्रह जीरो, आपको मान लो कि पंद्रह मार्च दो हज़ार चार आपका डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। तो यहाँ पे पंद्रह जीरो तीन इस तरीके से आपको दो हज़ार चार लिखने हैं, ठीक है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वाले सेक्शन में। अब मैं आप लोग को बताता हूँ दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को डाउनलोड हो जाएगा आपको किस तरीके से परीक्षा फॉर्म को भरना है, ठीक है। तो परीक्षा फॉर्म भरने के लिए दोस्तों यहाँ पे इसी साइट पे आप लोग को मिल जाएगा लिंक, ठीक है ना। देखो यहाँ पे Matric Inter रजिस्ट्रेशन जो यहाँ पे फॉर्म अप्लाई हो रही है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे दोस्तों तो इस तरीके के पेज पे आ जाओगे यहाँ पे, और आप लोगों को फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेना है। फॉर्म डाउनलोड लिंक यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों तो आपको फॉर्म जो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। देखो तो इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। B S B unique I D आप लोगों को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कार्ड पे देखने को मिल जाएंगे। School code, registration number, school name, students name, father's name, ये सारे चीज़, और ये साथ में यहाँ पे आप लोगों को फ़ोटो भी एक लगाना पड़ेगा और फुल सिग्नेचर यहाँ पे आप लोग को करने हैं, ठीक है। जेंडर सेलेक्ट करना है, कास्ट कैटेगरी सेलेक्ट करना है, डिफरेंस डिफरेंटली यहाँ पे एबल्ड अगर आप विकलांग हैं तो इस पर आपको करना है। उसके बाद मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये दोनों कंपलसरी है, है ना डालना, क्योंकि आगे के एग्जाम्स के लिए, आगे के एडमिट कार्ड के लिए या फिर कुछ भी चीज़ों की जानकारी बिहार बोर्ड के द्वारा आती है तो आपको मोबाइल और ईमेल आईडी पे दे दिया जाएगा। तो ये मोबाइल नंबर जो एक्टिव हो और ईमेल आईडी जो एक्टिव हो वो आप लोग को डालना है। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डालना है, क्योंकि आधार नंबर डालोगे तभी आपको यहाँ पे डिजी लॉकर में दोस्तों, डिजी लॉकर में आपको प्रमाण पत्र इसका सर्टिफिकेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे बात किया रजिस्ट्रेशन कार्ड को लेकर और एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर आप लोगों को किस तरीके से डाउनलोड करना है, ठीक है। तो जितने भी छात्र अभी तक डाउनलोड नहीं किया है दोस्तों, और इंटरमीडिएट के लिए बता दूं यहाँ पे दोस्तों, इंटरमीडिएट वाले अगर twelve registration card server one पे क्लिक करोगे तो सर्वर वन पे जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों, देखिए अभी जस्ट अपलोड हो रही है यहाँ पे, तो यहीं पे आप लोग को देखने को मिल जाएंगे intermediate registration card download link, ठीक है। अभी देखिए स्कूल वालों के लिए डाउनलोड हो रही है यूजर नेम और यूजर पासवर्ड से, तो आप स्कूल के माध्यम से, कॉलेज के माध्यम से भी ले सकते हो, या फिर इंतजार कीजिए दोस्तों, मैट्रिक की तरह ही आप लोगों का यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन जो है आ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को सभी चीज़ों की जानकारी दे दी एग्जामिनेशन फॉर्म और रजिस्ट्रेशन कार्ड को लेकर। तो चलिए जितने भी छात्र डाउनलोड कर लिए हैं, ठीक है, अपना फॉर्म भर लीजिए। जो छात्र नहीं डाउनलोड किया है जाके इस कॉलेज या फिर स्कूल से ले सकते हैं। अगर किसी भी चीज़ का दिक्कत आती है तो दोस्तों कमेंट जरूर कीजिएगा, और जो भी छात्र अभी तक डाउनलोड नहीं कर पाया है तो अपना डिटेल्स जो है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, मैं आप लोग को अगले वीडियो में बता दूंगा आप लोग को कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। बाय बाय दोस्तों सभी को।